तानाजी अंसंग वारियर में क्या सल्मान खान काम करेंगे? चानक्य की शूटिंग अज्य देवगन कब से शुरू करने वाले हैं? और कौन-कौन सी फिल्मों को कर चुके हैं अज्य देवगन साइन? नमस्कार दोस्तों मैं गरिमा सिंग और आप सभी का स्वागत करती हूँ हमारे चैनल बॉलिग्राद स्टूडियोज की एक और नई वीडियो में तो इंडस्ट्री में चर्चा थी कि अज्य देवगन के ड्रीम प्रोजेक्ट यानि कि तानजी दा अंसंग वारियर में सल्मान खान छत्रपती शिवाजी की भूमी का निभाते नजर आने वाले हैं तो इस बात के मुदाबिक ये माना जाए कि अज्य देवगन ने अपने करीबी दोस्त सल्मान खान को तानजी में च्छत्रपती शिवाजी का कैम्यो निभाने को कहा और सल्मान खान भी इस बात से सहमत हो गए थे लेकिन अब जो खबर आई है आपको बता दू कि अज़र देवगन से जब इस बारे में पूछा गया तो उन्होंने इस बात को महज अफवा करार दिया अज़र देवगन ने कहा कि इस बात में जरा सी भी सच्चाई नहीं है मुझे समझ नहीं आता कि ये अफवाएं कहां से शुरू होती है आप कहां सुनते हैं ये सब क्योंकि अज़र देवगन ने तो उस कैरेक्टर के नाम तक को रिवील करने से मना कर दिया है जो इस फिल्म में छटरपती शिवाजी की भूमी का निभाने वाले है क्योंकि अज़र देवगन ने कहा है कि वो इस कैरेक्टर के नाम को फाइनल ओफीशल अनॉंसमेंट के साथ ही करेंगे वहीं आपको बता दू कि अज़र देवगन शूटिंग से भी बेहत खुश है जी हाँ इसी दोरान अज़र देवगन ने बताया कि इस फिल्म की शूटिंग जिस तरह से आगे बढ़ रही है वो उससे बेहत खुश है अज़र देवगन कहते हैं कि ये एक पीरियड ड्रामा फिल्म है जिसमें हमें चुनोतियों का अलग लेवल देखने को मिलेगा जिसका पैमाना बहुत बड़ा है और जैसे जैसे हमने इस फिल्म की शूटिंग की है इससे मैं बेहत खुश हूँ वैसे तो इन दिनों अज़र देवगन कहीं सारे प्रोजेक्ट्स में बिजी है ताना जी के बाद तुर्रम खान, ट्रिपल आर, सैयद, अब्दूल रहीम, बायोपिक और भुज जैसी फिल्मों में वो बिजी होने वाले है और इसी बीच उनोंने अपनी एक और फिल्म की शूटिंग का एलान कर दिया है जी हाँ, चानक्य की चानक्य की शूटिंग इस साल के अंत में शुरू की जाएगी इस बात की खुद कन्फरमेशन अजय देवगन ने दी है और ये भी एक पीरिड ड्रामा फिल्म होने वाली है जिसमें हमें चानक्य की जीवन को बेहत करीब से देखने का मौका विलने वाला है तो आप अजय देवगन की फिल्मों को लेकर कितना एकसाइटर है अपना जवाब मुझे कमेंट करके जरूर बताएं साथ ही साथ अगर इस वीडियो के रिगार्डिंग कोई सवाल हो या बॉलिवुड से जुड़ी किसी भी जानकारी से आप रूबर होना चाहते हैं तो वो भी हमें कमेंट करके बता सकते हैं और अगर आपको ये वीडियो अच्छे लगे तो प्लीज इसे लाइक और शेयर जरूर कीजेगा और तब तक देखते रहे हमारा चैनल पॉलिग्राद स्टूडियो जब एक टॉलिग्राद स्टूड़ी जड़ी हमें